तो यार आजकल इंटरनेट पे एक नई किस्म की प्रजाति आई हुई है जो कि बॉयज़ को मेन में कन्वर्ट होना सिखा रहे हैं। हालांकि वो अलग बात है कि उनके खुद के दूध के दांत अभी तक गिरे नहीं है। मतलब एक समय हुआ करता था इंटरनेट पर जब लोग फैशन और फिटनेस की बात करते थे, गुरुमान जैसे क्रिएटर्स उस वक्त हुआ करते थे। उसके बाद नो फैप का दौर आया और वो कम्युनिटी काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हुई, हर कोई नो फैप कम्युनिटी का हिस्सा बन के खुद को बहुत बड़ा अचीवर मानने लगा। लेकिन आज के टाइम पे मैंने पिछले एक दो महीने से देखना शुरू किया है, हो सकता है उससे पहले से हो, एक नए लोग आए हैं जो खुद को लुक मैक्सर्स का नाम देते हैं। अब ये क्या बला है ये तो मेरे ठीक से समझ में नहीं आया। एक वीडियो मैंने देखी थी जिसमें वो बिल्ली जैसा मुंह बनाने को सिखा रहे थे, वो बोल रहे थे इससे आपकी जॉ लाइन सही हो जाएगी, mewing and whatever that shit is. But क्या ये ऐसे क्रिएटर्स आ गए हैं जो अब जिन जो खुद अभी तक जिन्होंने कुछ भी दुनिया नहीं देखी है, they have absolutely no experience of the real world, और वो टारगेट कर रहे हैं अट्ठारह से बाईस साल के लड़के को और वो उनको बॉयज से मेन में कन्वर्ट होना सिखा रहे हैं। Now take it from me, who is entering in his late twenties, obviously looks good in real life and has genuinely changed his personality, changed his life and makes something out of nothing, something from the ordinary. कि अगर बिल्ली जैसा मुंह बनाने से और नो फैप करने से तुम सुपर सक्सेसफुल हो जाते, लड़कियां तुम पर फिदा हो जाती, तो भाई क्या ही बात। Now look, I am not saying कि ये सारी चीजें काम नहीं करती हैं या फिर ये सारे के सारे हथकंडे जो हैं ये एकदम बेकार हैं। कार्डियो हो गई, वेट ट्रेनिंग हो गई, walking on the grass, sleeping for eight hours, ashwagandha, mewing, shilajit, ये सब काम करता है, रियल लाइफ में भी काम करता है। लेकिन अगर तुम सारा दिन यही काम करते रहोगे तो भाई रियल वर्क कब करोगे? अब सुबह तुम जल्दी उठते हो, उसके बाद तुमको बीस मिनट घास में चलना है, बीस मिनट तुमको धूप सेकनी है, उसके बाद तुमको योगा करना है, उसके बाद तुमको मेडिटेट करना है, फिर तुमको दस पेजेस किसी किताब के पढ़ने हैं, फिर तुमको आधा घंटा जर्नल करना है, फिर तुमको एक घंटा वेट ट्रेनिंग करनी है, उसके बाद हेल्दी ब्रेकफास्ट करना है। तो भाई तुम यही करते रहो, बारह ऑलरेडी बज चुके हैं। सी I am not saying कि रियल लाइफ में ये सारी चीजें काम नहीं करती हैं, रियल लाइफ में आप इसका आ, कुछ आ, इसको अपना नहीं सकते हो, बट the thing is ये सारा का सारा जो कॉन्सेप्ट है, ये सारे के सारे जो चीजें ली गई हैं ये जरूर फायदेमंद है, बट ये वेस्टर्न कॉन्सेप्ट के वहां के जो वेस्टर्न क्रिएटर्स हैं, जो कंटेंट क्रिएटर्स हैं, जो आ, खास करके हेल्थ, फिटनेस, ब्यूटी इन सब में कंटेंट क्रिएट करते हैं, उनसे यह चीजें उठाई गई हैं और यहां पर सीधे सीधे चाप दी गई हैं। And they are using you who are vulnerable, who are young, जिनका ब्रेन अभी पूरी तरीके से डेवलप नहीं हुआ है, उनको ये अपना शिकार बना रहे हैं और उससे व्यूज कमा रहे हैं। और इन सब में सबसे कमीने वो लोग हैं जो कि बताते हैं कि वो अट्ठारह, सोलह, सत्रह, अट्ठारह साल की उम्र में they are earning ten thousand dollars, ten thousand US dollar. I mean कितने लोगों को तुम जानते हो, अपनी रियल लाइफ में झांको, कितने लड़कों को तुम जानते हो जो कि टेन थाउजेंड इंडियन रुपीज कमा रहे हैं। Forget United States dollar, ten thousand Indian rupees हर हफ्ते हर दिन जो भी ये लोग बताते हैं कितने अट्ठारह साल के लड़के कमा रहे हैं। अब मैं ये नहीं कह रहा कि ऐसा कोई है नहीं, obviously there are exceptions, but as a genuine rule अगर तुम एक मिडिल क्लास फैमिली से आ रहे हो, लोअर मिडिल क्लास फैमिली से आ रहे हो, घर तुम्हारा ईएमआई पे चल रहा है, पापा की सैलरी थी, दो तीन कमरों का मकान है, ठीक से कार खड़ी करने की जगह नहीं है, तो तुम खुद को कैसे उस सिचुएशन में डाल सकते हो कि तुम इन लोगों से अपनी लाइफ कंपेयर करो और टेन थाउजेंड डॉलर्स कमाने के लिए जब तुम निकलोगे तुम्हारे पास ना वो स्किल्स होगी, तुम्हारे पास ना वो क्राइटेरिया होगा, and then you will beat yourself up. और जैसे कि मैंने बोला, you are vulnerable. 25 की एज तक हमारा दिमाग डेवलप होता रहता है, 25 की एज तक, जस्ट थिंक अबाउट इट। और जो तुम्हारे आसपास के लड़के हैं, अगर तुम खुद 18 से, अगर तुम 25 के नीचे हो बेसिकली, और तुम 18 और 22 के बीच में खास करके हो, तो तुम अपने आसपास देखो कि कितने लोग तुम्हारे जितना पैसा कमा सकते हैं, जो कि ये तुम्हारे इन्फ्लुएंसर्स और looksmaxxers या फिर जो तुम्हारे ये मनी कंटेंट क्रिएटर्स बता रहे हैं। तुम खुद सोच करके देखो, जो सुबह उठ के तुमको घास पर चलने के लिए बोल रहा है, यार यहाँ पर वॉशरूम जाने के लिए घर में लाइन लगानी पड़ती है, गर्मी इतनी पड़ रही थी, जब एक कमरे में एसी चलता है, अगर एसी लगा होता है सबके घर में तो, तो लोग वहाँ जा जा करके सोते हैं एक कमरे में। तो तुम कैसे उस चीज़ को उठा करके अपने ऊपर इंप्लाई कर सकते हो? And look, take it from somebody who is guilty of comparing my life with others. I am still working on it. मुझे अभी भी उस चीज़ से पूरी तरीके से छुटकारा नहीं मिला है, बट मैंने जितना अभी तक अपनी लाइफ देखी है, मैं ये नहीं बोल रहा कि मैं बहुत बड़ा तीस मार खा हूँ या मैंने पूरी दुनिया देख ली है, but as a journalist, as a content creator, as a human being, और जो उतार चढ़ाव मैंने अपनी लाइफ में देखे हैं, take it from me, these people are using you. एक बार फिर से मैं बता दूं, not everyone falls in that criteria. कुछ लोगों की एडवाइस अच्छी होती है, और ये जो लड़की पटाने वाला ऑब्सेशन है, now more than the physical intimacy, more than this no fap thing, ये अब एक स्टेटस गेम बन चुका है। और status game, this is not just anti women, this is not not just anti human, but this is destroying your inner self, this is destroying your confidence. क्योंकि आप हर वक्त दिख कैसा रहा हूँ, मैं बोल कैसा रहा हूँ, मैं उठ कैसे रहा हूँ, इन सारी चीज़ों पे काम करते करते वक्त लगता है। Self development, self help content अच्छी चीज़ है, it's very very good, but जब आप इसको ओवर कंज्यूम करने लगते हो तो आपको वो डोपामिन हिट देने लगता है। आपको लगता है कि जर्नल करने से, बुक पढ़ने से आप कोई बहुत बड़े अचीवर बन रहे हो, और सॉलिट्यूड की तरफ ये जो आपको ढकेल रहे हैं, ये आगे जाते हुए आपको नुकसान करेगा। Trust me, I have faced it. इससे ना मिलो ये साला टॉक्सिक है, इससे ना मिलो ये साला लूजर है, इससे ना मिलो ये सारा जिम जाता है। तो भाई इंडिया में ऐसे ही लोग अभी हमें मिलते हैं, ये कोई बहुत ज़्यादा डेवलप्ड कंट्री नहीं है। लेकिन अब सवाल ये है कि भाई अगर इन लोगों को भी फॉलो नहीं करेंगे और किसी को भी फॉलो नहीं करेंगे तो फिर करेंगे क्या? देखो, रियलिस्टिकली जीना सीखो। अगर तुम्हारे पास प्रोटीन खरीदने के पैसे नहीं हैं तो अपने माँ बाप को मत कोसो या खुद को मत कोसो। परेशानी ना उठाओ कि यार प्रोटीन पाउडर कहाँ से आएगा या चिकन कहाँ से आएगा। मैंने क्या किया था अपनी लेट टीन एज ईयर्स में और अपनी अर्ली ट्वेंटीज़ में, मैंने क्या गल-, गलती की थी कि हम जब उठते थे तो मुझे लगता था कि यार ये करना है, प्रोटीन लेना है, पीनट बटर करना है, ये करना है, वो करना है, and I could not afford these sort of things at that point of time. In fact आज भी यार peanut butter and this kind of things and protein powder and chicken breast, this takes a lot of income from you. बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव होता है, these things are very very expensive. So Don't beat yourself up with it. अगर तुम पढ़ाई कर रहे हो, अगर तुमको अभी पढ़ रहे हो और तुम्हारे पास कोई ऐसी फैमिली की पीछे से बहुत ज़्यादा पैसा नहीं है, बहुत ज़्यादा वेल ऑफ फैमिली से तुम नहीं आते हो या मिडिल क्लास फैमिली से बेसिकली बिलोंग करते हो, तो क्या करो, पहले अपनी पढ़ाई अच्छे से कंप्लीट करो। जिम जा सकते हो, बहुत अच्छी बात है, जिम जाओ। प्रोटीन पाउडर नहीं खरीद सकते, दूध, दही, चिकन, मक्खन, इससे जितना प्रोटीन तुमको मिल सकता है उतना प्रोटीन लेने की कोशिश करो और अपनी पढ़ाई पर मेन फोकस करो। बाकी अपनी रनिंग पे, एथलेटिज्म पे, कार्डियो, वेट ट्रेनिंग पे जितना कर सकते हो उतना करो, लेकिन मेन फोकस तुम अभी अपनी पढ़ाई के ऊपर रखो। अगर तुम जॉब करते हो और तो ये देखने की कोशिश करो कि कितनी ज़्यादा से ज़्यादा मैं अपनी इनकम बढ़ा सकता हूँ, कितनी जल्दी से जल्दी मैं अच्छी कंपनी में शिफ्ट मार सकता हूँ, स्विच कर सकता हूँ, कितनी जल्दी से जल्दी मैं अपनी इनकम को बढ़ा सकता हूँ। क्योंकि जब तेरी इनकम बढ़ेगी ना मेरे भाई, तभी आपकी लाइफस्टाइल भी बढ़ेगी। हम क्या करते हैं, इन्फ्लुएंसर्स को देख करके, लुक मैक्सर्स को देख करके, मनी कंटेंट क्रिएटर्स को देख करके पहले उस लाइफस्टाइल को जीने लगते हैं, क्योंकि इससे हमें डोपामाइन हिट मिलता है। भाई 600 की किताब खरीदने से पहले 10 बार अगर सोचना पड़ रहा है तो काहे के रीडर बनोगे भाई तुम तुम खुद सोचो यार। तो पहले इतनी तथा रखो, इतनी इनकम बना लो कि आपको कहीं सोचना ना पड़े कुछ करने से पहले। जब आपका एक अच्छा बेस तैयार हो जाएगा, एक अच्छी कंपनी में वेल ऑफ जॉब हो जाएगी, अच्छी इनकम आने लगेगी, लाइफस्टाइल तुम्हारे खुद ब खुद आगे बढ़ने लगेगी। और जब तुम जॉब में आगे बढ़ोगे तो ह्यूमन कनेक्शन को तुम क्यों नहीं सोचते हो? ये लोग जो हैं जो बोलते हैं कि जॉब मत करो बिजनेस करो, जॉब मत करो बिजनेस करो, भाई कहाँ से बिजनेस करें, भाई कहाँ से पैसे लेकर के आए? लैपटॉप की ईएमआई चुकाने तक में लोगों के लाले लग जाते हैं। तुमको खुद पता है बहुत सारे लोग होंगे जो अच्छी फैमिली से आते होंगे, अगर आते हो तो तुम्हारी सिचुएशन अलग है। Uh, हो सकता है तुम्हारी मेंटल मेंटल थोड़ी सी प्रॉब्लम हो इन लोगों को देख देख करके, तो तुम अपनी अप, देखो मेरा पॉइंट ये है कि every person's life is different. और मुझे पता है आप में से बहुत सारे लोग क्रिकेट देखते होंगे, मैं खुद क्रिकेट का कंटेंट क्रिएटर हूँ, यहाँ पर इस चैनल पर आपको एमएमए की वीडियोस भी देखने को मिली होंगी। सो स्पोर्ट्स में तुम जाओ, विराट कोहली सचिन तेंदुलकर का सबसे ज़्यादा कंपैरिजन होता है, होता है विराट कोहली सचिन तेंदुलकर सबसे ज़्यादा कंपैरिजन होता है। बट क्या अगर विराट कोहली हूबहू सचिन को कॉपी करने लगता या सचिन की लाइफस्टाइल से इन्फ्लुएंस होकर के उस तरीके से खेलने लगता तो क्या विराट कोहली विराट कोहली बनता? Obviously not. Sachin Tendulkar open करते थे, विराट शुरुआत में नंबर चार खेलते थे, विराट नंबर तीन खेलते हैं। विराट के सामने दो नई बॉलें थीं, विराट के सामने outside the thirty yard circle सिर्फ चार फील्डर एक टाइम पे हुआ करते थे, तो विराट को तेज रन बनाने होते थे। सचिन ओपन करते थे, उस टाइम बॉल बहुत ज़्यादा स्विंग करती थी तो सचिन को धीमा खेलना पड़ता था। और अगर आप किसी भी दो प्लेयरों को उठा लो, जो रूट इंग्लैंड में खेलता है, विराट कोहली इंडिया में खेलते हैं, स्टीव स्मिथ ऑस्ट्रेलिया में खेलते हैं, सब अलग अलग टीमों के खिलाफ अलग अलग समय में खेल रहे होते हैं, सब अलग अलग टाइम लाइन में चल रहे होते हैं। And this applies to each and every human being that is on the planet earth. Trust me, I have been there. मैंने दूसरों की लाइफ को कॉपी करने की कोशिश की है। एक तुम्हारा क्रिएटर हुआ करता था Alex Costa, I am sure अभी भी होगा, मैं उसको कभी कभी देखता भी हूँ, लेकिन एक टाइम पे मैं उसका बहुत ज़्यादा दीवाना हुआ करता था। तो मैं क्या करता था, जो भी वो बता दे, skin care, hair style, dressing sense, पैसे नहीं है बहुत ज़्यादा, नई नई जॉब लगी है, बहुत ज़्यादा इनकम है नहीं, ट्रैवलिंग में अच्छा खासा पैसा निकल रहा है, तेल अच्छा खासा खर्चा हो रहा है, लेकिन उस लाइफस्टाइल को, उस लुक को अपनाने के लिए मैं उसमें इतना ज़्यादा ऑब्सेस्ड हो गया था कि लिटरली मेरे फ्रेंड्स को इंटरवेंशन करना पड़ा था कि भाई तुम बहुत ज़्यादा डिजिटली क्रिएटर के लिए ऑब्सेस्ड होते चले जा रहे हो। सो मेरी सजेशन यही होगी कि भाई हर किसी की टाइमलाइन अलग है, हर किसी की लाइफ अलग है। अगर कोई एक कंटेंट क्रिएटर है, कुछ करके फेमस हो रहा है, आप वो चीज़ करोगे रिजल्ट नहीं आएगा, आ भी सकता है नहीं भी आएगा, आएगा तो वो अलग ऑडियंस होगी, वो अलग ऑडियंस होगी। सो आई जस्ट सजेस्ट कि यहाँ पर अपनी लाइफ को अपनी लाइफ की तरीके से देखो, जितनी मेहनत कर सकते हो, जितना अच्छे से अच्छा कर सकते हो वो करने की कोशिश करो। अगर आपके पास पैसे कम हैं, जब पैसे बढ़ेंगे तो लाइफस्टाइल आएगी, लाइफस्टाइल बढ़ेगी। ये बिल्ली जैसा मुंह बनाना और दिन रात इन क्रिएटर्स को देखना, ये आपको तुरंत बंद करना पड़ेगा भाई। Do it right now. कभी कभी देख लो, ज़रूरत पड़े देख लो या रोज़ देखो, but to follow them step by step will result in disastrous consequences. So make sure अपनी लाइफ को अपने टर्म्स पे रखो, अपनी सिचुएशन को समझो, अपने घर की सिचुएशन को समझो, उस तरीके से प्लान बनाओ, अगले दो तीन साल का प्लान बनाओ, धीरे धीरे तरक्की करोगे। जब पैसा आएगा लाइफस्टाइल अच्छी होगी, जब पैसा अगर ऑलरेडी है तो लाइफस्टाइल तुम्हारी ऑलरेडी अच्छी होगी। जो लोग कर सकते हैं करें, जो लोग नहीं कर सकते हैं वो वहाँ तक पहुँचने की कोशिश करें, एज सिंपल एज that.